नमस्कार, अराइज न्यूज़ में आपका स्वागत है। तो पेश है आज की अहम खबरें।
आज HEMANT SOREN ने झारखंड के 13वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। जेल से निकलने के छठे दिन ही उन्होंने राज्य की कमान अपने हाथ में ले ली। शपथ लेने के बाद HEMANT SOREN मीडिया से भी मुखातिब हुए। HEMANT SOREN ने मीडिया से क्या कुछ कहा, सुनिए खुद उन्हीं की जुबानी।
सब लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। दादा आज की इस प्रोजेक्ट भवन के परिसर के इस प्रांगण में हम लोग फिर मिलेंगे, फिर चर्चाएं फिर से चलेंगे, जो चली आई है वो परंपरा को आगे बढ़ाएंगे मिलकर। बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, आपने कार्यभार संभाल लिया है तो आज कुछ आपने फाइल के कुछ निर्णय लिए हैं, कुछ अगर महत्वपूर्ण हो तो बता दीजिए।
वो सब पता चल जाएगा कब क्या फाइल हो, वो हमसे ज़्यादा आप लोग के पास इंफॉर्मेशन।
एक आध कुछ बोल दीजिए।
दादा एक इलेक्टेड सीएम को बगैर किसी सबूत के 5 महीने जेल में रहना पड़ता है। आप जेल में थे, आपने कई बार कहा भी उसके बाद से कि जो पीड़ित है वहाँ पे, खासतौर से ट्राइबल कम्युनिटी, दलित, पिछड़ा, जो पैसे की वजह से केस नहीं लड़ पा रहे हैं, उनको लेके क्या आप सोचते हैं, क्योंकि अब आप देख के आए हैं किस स्थिति में है, किस हाल में।
अभी आप देखिएगा, बहुत आपने लोगों ने तो देखा ही है, जब से हम लोगों ने इस राज्य में सरकार बनाई है तब से निश्चित रूप से, और वो हमारा जो जेल का विषय था वो भी हमारे जहन में था। संयोग से उसे ठीक करने के बजाय मैं खुद ही जेल के अंदर चला गया और उसको और भी करीब से देखा, और अभी और उसको शायद अब जो उसके लिए होगा उसमें कमियां नहीं के बराबर है।
इस सरकार का कार्यकाल जो है, आपने आगाज किया, जनादेश आपको मिला था रेफरेंडम, और आपने उस काम को आगे बढ़ाया, बीच में 5 महीना नहीं थे, तो अब जो नई पारी है, नया स्टिंट आपका जो है, इसमें 2-3 काम ऐसा जो आपको लगता है कि स्पीड अप करेंगे, या चुनाव भी आ रहा है,
क्योंकि कार्यकाल बहुत थोड़ा बचा हुआ है, चुनाव भी है।
देखिए, चुनाव तो हम राजनीतिक दल के लोग हैं, चुनाव तो हमारे बीच आता जाता रहा है वर्षों से और आगे भी होगा। उस विषय पर तो हम लोग मानसिक रूप से तैयार ही रहते हैं। हाँ, ये बात जरूर है कि इस विषय को लेके राज्य के विकास कार्यों में भी प्रभाव ना पड़े, इस पर भी ध्यान रहे और विकास कार्य काम होते रहे, ये हमारा उद्देश्य होगा, ताकि सरकार की जो जिम्मेवारी, सरकार जिस कारणों से बनती है, जिसके लिए इनका दायित्व होता है, जिसके लिए शपथ ली जाती है, उन शपथों को हम अक्षरशः पूरा कर पाएँ, पूरा करने का प्रयास करें। और अभी हमारे मंत्रिमंडल का भी विस्तार होगा और उसके बाद सभी चीज़ें तेज़ी से आगे बढ़ेंगी। बढ़ेंगी क्या, अभी तो आप लोगों को मालूम ही है, सरकार बनने के बाद प्राकृतिक आपदा से लेके एक आर्टिफिशियल आपदाएं भी आई, राजनीतिक आपदाएं भी आई, कई उथल पुथल चीज़ें होती रही। इसके बावजूद हमारा महागठबंधन की ये सरकार बिल्कुल निरंतर अपने मंजिल की ओर आगे बढ़ता रहा है। अब चूंकि एक सरकार के कार्यकाल का ये आखिरी साल है और इस समय बहुत सारे चीज़ें एक साथ आएंगी, उन सभी चीज़ों को एक साथ कैसे हम लोग बेहतर तरीके से संभालें, इस पर हम लोग काम करें।